नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। आगे बढ़ने से पहले एक ज़रूरी सूचना आप लोगों को मैं देना चाहता हूं। दिनांक 22 फरवरी और 23 फरवरी को, यही जो आने वाली है, मेरा दिल्ली प्रवास रहेगा। और इस वीडियो में मैं अपना नंबर दे रहा हूं, आप अगर मिलना चाहें, वहाँ पे क्या व्यवस्था होती है वो मैं वहीं जाके आपको बताऊंगा। अगर आप मिल के अपनी हथेली का दिखाना चाहते हैं तो आप उस नंबर पे मुझे व्हाट्सअप करें या कॉल कर सकते हैं। तो जहाँ पे भी मैं ठहरा होऊंगा, मेरा प्रवास होगा, वहाँ मैं आपको बुला लूँगा। इस समय एक मेल जो हैंड है वो मेरे सामने विश्लेषण के लिए आया हुआ है। आप पुरुष जातक हैं और आपकी हथेली है। सीधी सी बात है, हथेली की आकृति निश्चित रूप से एक आयताकार दिखाई दे रही है। एक एनालिटिकल किस्म का व्यक्तित्व आपका है और हथेलियों के जो प्रकार होता है उसमें जो उच्च श्रेणी की हथेली होती है वो आपकी है, इसमें कोई किंतु परंतु नहीं दिखाई दे रहा है। जिज्ञासु व्यक्तित्व रहेगा, एनालिटिकल किस्म का व्यक्तित्व रहेगा और कहीं ना कहीं जो दार्शनिक व्यक्तित्व है वो उभर कर आगे आएगा। जीवन काल के 42 ईयर से आपके जीवन में ऐसा समय आ रहा है कि आप हर क्षण का आनंद लेंगे, हर क्षण का लुत्फ उठाएंगे और आपके जीवन में 45 के आसपास पूर्ण भाग्योदय की स्थिति आ रही है। आपका पूर्ण भाग्योदय हो जाएगा। जीवन में दोबारा भी भाग्योदय है जो सीधा 57 आयु के बाद दिखाई दे रहा है, सत्तावनवें वर्ष से। मानी बुढ़ापा भी आपका शानदार रहने वाला है और आने वाले समय के लिए चिंता की जरूरत नहीं दिखाई दे रही है। एक दो चीजें देखते हैं, फिर चलते हैं आपके सवालों पे और पूरी तरह से उन चीजों को देखते हैं। यहां पे देखेंगे तो ये आपकी हृदय की लकीर है जो कहीं ना कहीं जो है ये इंडेक्स की फिंगर और मिडिल के फिंगर के बीच में देख रही है और इस लकीर पे देवगुरु बृहस्पति का और कर्म स्थान शनि का प्रभाव पड़ रहा है, जो थोड़ा भावुक तो आपको बता रहा है, थोड़ा दयालु प्रवृत्ति का बहुत ज़्यादा आपको बना रहा है। साथ साथ में जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ रही है आपको ये महत्वाकांक्षी भी बना रहा है। इसके कारण आप अपने जीवन काल में बहुत बड़े महत्वाकांक्षी व्यक्ति हो जाएंगे। आपकी सोच बहुत ज़्यादा सकारात्मक होगी, पॉजिटिव हो जाएगी और बहुत आगे बढ़ने की रहेगी। गुरु का शानदार प्रभाव इस पे पड़ रहा है और आपके इष्ट ग्रह जो है वो भी देवगुरु बृहस्पति ही है, तो इसका प्रभाव और भी ज़्यादा बढ़ रहा है, जिसके कारण आपकी इच्छा एक टॉप लेवल तक पहुंचने की रहेगी। वहीं कर्म को देखने वाले जो प्रैक्टिकल रूप में कर्म को देखते हैं, आप द्वारा किए गए कर्मों को या करवाए गए कर्मों को, इसका भी प्रभाव इस रेखा पे पड़ रहा है, जिसके कारण आगे बढ़ने के लिए एन के एन प्रकारेण जो भी हो जाए वो आप करेंगे। ये बहुत अच्छी चीज है आपकी हथेली में, आपके हृदय की लकीर। दूसरी चीज आप जरा ध्यान से देखें तो बृहस्पति से आके एक लकीर इस पे मिल रही है और एक विष्णु का तिलक इसमें बना रहा है। इस विष्णु का तिलक का मतलब सीधा सीधा है कि आपके जो पंच तत्व हैं, पंच महाभूत जिनसे आपका शरीर बना है, जिसको फाइव एलिमेंट कहते हैं, आपके शरीर के जो नौ द्वार हैं, नौ चक्राज हैं, जिसमें आठ चक्र बहुत प्रभावी होते हैं, जो आपकी पांच ज्ञान इंद्रियां हैं और पांच कर्म इंद्रियां हैं, इनके अनुसार देखा जाए तो आपके ऊपर साक्षात भगवान बद्री विशाल जी की विशेष कृपा है। मानी आपके जो इष्ट देव है वो भगवान विष्णु है। इस धरती में जो बैकुंठ धाम है ना, जो उत्तराखंड में है, कहाँ पे? बद्रिकाश्रम में, बद्रीनाथ में, तो वही आपके इष्ट देव हैं और उन्हीं की कृपा आपके ऊपर है। निश्चित रूप में आने वाले समय में इसका प्रभाव भी आपके जीवन में बहुत ज़्यादा पड़ेगा। अगर आप अपने जीवन काल में अच्छे कार्य करेंगे और अच्छी राह पर चलते हैं तो आने वाले समय में किसी भी काम में आपको अवश्य सफलता मिलेगी, चाहे आप कोई भी काम कर लो। आपको हराना आपके विरोधियों के लिए कभी भी संभव नहीं रहेगा। और इसके अलावा आप अब समाज में खूब लोकप्रियता और बहुत ज़्यादा सम्मान भी पाएंगे और अत्यंत भाग्यशाली लोगों में से आपकी गिनती होगी ही होगी। इसके साथ साथ आपको दिव्यता की और भव्यता की प्राप्ति निश्चित तौर पे होगी, आपके इष्ट देव कह रहा है। लेकिन ये ये भी बता रहा है कि कितनी दिव्यता होगी, कितनी भव्यता की प्राप्ति करेंगे आप, ये इसके ऊपर डिपेंड करेगा कि अपने इष्ट के प्रति जो भगवान विष्णु है, इनके प्रति आपका जो समर्पण है वो किस रूप का रहेगा।
और सबसे बड़ी बात है, आप भाग्यशाली कैसे हैं? आपके इष्ट ग्रह देव गुरु बृहस्पति है और जो पंच महाभूत से हमारा शरीर बना है ना, उसमें आकाश तत्व सबसे बड़ा तत्व होता है। उसके अंदर ही, अंडर में ही चारों तत्व समाये हुए होते हैं और ये उस आकाश तत्व का मालिक होता है। ये ऋषि ग्रह है, हमारी हथेली में बैठने वाला प्रथम आचार्य है, देवताओं का भी गुरु है, ऋषियों का गुरु है, ब्राह्मणों का गुरु है। शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है। जो आप बिजनेस कर रहे हैं ना, वो इंजीनियरिंग में आता है। शिक्षा है, इंजीनियरिंग है, चिकित्सा है, वाणिज्य है, कानून है, मैनेजमेंट है। इन क्षेत्रों में ये आपको आने वाले समय में जबरदस्त सफलता देगा, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, आप रोज सुबह, और उपाय तो मैं दूंगा ही, रोज सुबह जब भी पूजा करने बैठे तो भगवान विष्णु की अगर कोई प्रतिमा आपके पास है, नहीं है तो आप ले आइएगा, बृहस्पतिवार को ले आइएगा, उनको गंगा जल से स्नान कर, करवा लीजिएगा। और चंदन, पीला चंदन हो, जो श्रीखंड चंदन हो तो बहुत अच्छी बात है, उनका टीका लगा लीजिएगा, उसमें केसर मिला के लगा लीजिएगा। और एक छोटी सी आराधना है, शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिविद्यानगम्यं वंदे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। ये छोटी सी आराधना बोले और उनके चरणों में एक पीला फूल अर्पण करें। और हफ्ते में सातों दिन अगर पीला फूल अर्पण नहीं कर सकते हैं तो बृहस्पतिवार को उनके चरणों में पीला फूल अर्पण करें। लेकिन ये आराधना शांताकारम भुजगशयनम पद्मनाभम सुरेशम वाली ये दो सेकंड की है, हमेशा नतमस्तक होके बोले, निश्चित ही आपको बहुत अच्छा फायदा होगा। कभी भी शेयर मार्केट हो, सट्टा हो, ये चीज़ें आपको नहीं फबेंगी, लॉटरी हो तो इनकी तरफ न भागे, ठीक है ना। तो चीज़ें बेहतरीन होंगी, बहुत अच्छी होंगी, इष्ट कृपा आपके ऊपर होगी, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। छोटी सी चीज़ है कि आपकी मिडिल फिंगर कहीं ना कहीं हल्के रूप में झुक रही है और रिंग फिंगर की तरफ। कुछ ज़्यादा मेहनत और परिश्रम करने के बाद ही चीज़ों में आपको सफलता मिलेगी। कई बार जीवन में दौड़ा धोपी का काम भी बना रहेगा, ये स्पष्ट कह रहा है। जिस तरह से यहाँ तक आपका जो है छिद्र दिखाई दे रहा है, ये स्पष्ट बता रहा है कम से कम 42 ईयर तक, बयालीसवें वर्ष तक धन के मामले में थोड़ा संभल कर रहे हैं। या तो खर्चीला स्वभाव रह सकता है या धन के मामले में संघर्ष रह सकता है। इन चीजों को ये बता रहा है। इसका भले ही मैं उपाय दूँगा, लेकिन फिर भी ये प्रभाव बयालीसवें वर्ष तक रखेगा ही रखेगा। ये आपकी हथेली में स्पष्ट दिखाई दे रहा है। दो चीजें बहुत जरूरी थी, इसलिए मैंने बोला है। अब आप लिखते हैं, मेरा बिजनेस है कंप्यूटर का, ठीक है, कुछ समय से अच्छा नहीं चल रहा है, नया भी कोई काम हाथ में नहीं आ रहा है, कोई आप उपाय बताएँ। पहले मैं इसका कारण जान लेता हूं, आपको बताता हूं, और आपको जो उपाय है वो विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से आपके व्हाट्सएप नंबर पे आपको भेज रहा हूं, ठीक है। कारण क्या है, आप यहाँ पे देखेंगे कि एक रेखा यहाँ से आके इस प्रकार से, इस प्रकार से, इस प्रकार से, इस प्रकार से, इस प्रकार से बहुत सारी रेखाएँ काट रही हैं और करियर और धन की रेखा को जबरदस्त धक्का दे रहे हैं। ठीक, राहु का नेगेटिव प्रभाव है नाड़ी रेखाओं का। दूसरा, आपकी हथेली में यहाँ पे एक जाल बन रहा है और ये दोनों चीजें बहुत ज्यादा नेगेटिव हैं। जीवन को कहीं ना कहीं बहुत ज्यादा संघर्ष में, उलझन में, आशंकाओं में और नुकसान की स्थिति में डालती हैं, ठीक है ना। जब ये नाड़ी रेखाएँ होती हैं तो जीवन में संघर्ष, वाद विवाद उत्पन्न कराती है और कदम कदम पर मुश्किलों का सामना ऐसे में व्यक्ति को करना पड़ता है। रोटी रोजगार को लेके, आजीविका को लेके, पैसे रुपए को लेके हर जगह भयंकर उतार चढ़ाव ऐसे में व्यक्ति को झेलना पड़ता है। साथ में ये हथेली में जाल हो तो इससे नेगेटिव ऊर्जा का स्रोत है ये, मानी आपके जीवन में नेगेटिव ऊर्जा कदम रख चुकी है और इसका सबसे पहला प्रभाव पड़ता है आपके मन पर, आपके मस्तिष्क में। कहीं ना कहीं उलझन ये क्रिएट करता है। व्यक्ति कई बार दुविधा में रहता है, कंफ्यूजन रह, रहती है और जो व्यक्ति की निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण हो जाती है। व्यक्ति तय नहीं कर पाता है किस तरफ जाना चाहिए, वास्तव में क्या करना चाहिए। दूसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपकी आर्थिक स्थिति पे। आप आर्थिक रूप से बहुत ज़्यादा कमज़ोर होने बैठ जाते हैं, संघर्ष में आ जाते हैं और आप ये दरिद्रता की तरफ आ जाते हैं, आर्थिक रूप से बीमार हो जाते हैं।
मनी हथेली में पैसा नहीं टिकता है। तीसरा इसका प्रभाव पड़ता है आपके स्वास्थ्य पे, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, उसमें विकार आने बैठ जाते हैं। चौथा इसका जो प्रभाव पड़ता है आपके रिश्तों पे पड़ता है, खासकर दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता और कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में ये परिस्थितियाँ खड़ी करने की कोशिश करती है। और पांचवा सबसे बड़ा सबसे तीव्र प्रभाव पड़ता है इसका आपकी डेवलपमेंट पे, आपकी प्रोग्रेस पे। कहीं ना कहीं जो है जिस प्रकार का आपका सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था उस स्तर को ये नीचे गिराने की कोशिश करती है। आप उभर नहीं पाते, बल्कि नुकसान में, कर्जे में हमेशा आते रहते हैं। और यही तमाम परेशानियों का, चाहे आर्थिक रूप से हो, चाहे शारीरिक रूप से हो, चाहे मानसिक रूप से हो, चाहे करियर का मामला हो, चाहे धन का मामला हो, चाहे रिश्तों का मामला हो, चाहे आपके जीवन का किसी भी आयाम का मामला हो, जो भी नेगेटिव प्रभाव पड़ रहा है इन दो चीज़ों का आपके जीवन में पड़ रहा है। और अभी ढाई वर्षों तक इसका प्रभाव जरा ज़्यादा है, तो ढाई वर्षों तक थोड़ा संभल के आपको रहना ही रहना है। भले ही इसका प्रभाव जीवन में ना पड़े, इसके लिए मैं आपको एक वनस्पति स्नान दे रहा हूं, जरूर करिएगा। साथ में एक दिव्य सूर्य क्रिया, एक दिव्य योग ध्यान क्रिया भी दे रहा हूं, इसको भी बहुत जरूरी है करना। यदि ये चीज़ें आप करते हैं तो कहीं ना कहीं इनका जो प्रबल प्रभाव है वो थोड़ा निस्तेज हो जाएगा और आप अपने जीवन काल में प्रोग्रेस कर पाएंगे। तो उपाय दूंगा, उसके साथ साथ कारण भी मैंने बता दिया है। आगे आप लिखते हैं, हमेशा असमंजस की स्थिति बनी रहती है। किस कारण बनी रहती है? नेगेटिव ऊर्जा के कारण, जो हथेली में जाल है। तीसरा, कोई भी काम करने जाता हूं तो कोई ना कोई रुकावट हमेशा आती है। भाई इसका काम ही रुकावट डालना है। ये जब इस प्रकार की चीजें रहती हैं तो ये रुकावट डालती हैं। साथ साथ में देखिएगा, जब शुक्र इस प्रकार का हो तो ऐसा शुक्र मानसिक चिंता देता है। किसी चीज को लेके व्यक्ति बहुत ज्यादा सोच रहा होता है, चिंता ही कर रहा होता है, बहुत ज्यादा मेहनत करता है, परिश्रम करता है, तो भी अभाव की स्थिति में रहता है। लाख प्रयास करने पर, सारे साधन होने के बावजूद भी जो सुख की अनुभूति होनी चाहिए थी, सुख प्राप्त होना चाहिए था किसी भी रूप में, उन सुखों में ये भारी कमी करता है। ठीक है ना। दूसरा, शुक्र का इस प्रकार का होना जीवन काल के बयालीसवें वर्ष तक जबरदस्त प्रभाव देता है। ये जीवन काल में कहीं ना कहीं संघर्ष की स्थिति को दिखाता है।
अगर व्यक्ति जल्दबाजी में, उतावलेपन में और जो है भावनाओं में आके बड़ा निर्णय ले ले तो धन हानि को दिखाता है, धन हानि होती है। ऐसे व्यक्तियों को व्यापार बड़ा सोच समझ कर करना चाहिए। ये कहीं ना कहीं व्यापार में नुकसान को दिखाता है। अगर व्यापार करना भी हो तो पार्टनरशिप में ऐसे लोगों को व्यापार नहीं करना चाहिए। खूब मेहनत के बाद ही ऐसे लोगों के पास धन आता है और खासकर जीवन में धन कमाने की स्थिति लेट आती है। हाँ, बयालीसवें वर्ष की आयु से शानदार चीजें घटित होंगी। पैंतालीसवें वर्ष में पूर्ण भाग्योदय की स्थिति दिखाई दे रही है और कहीं ना कहीं छप्पन वर्ष की आयु के बाद भी बहुत अच्छा समय दिखाई दे रहा है। लेकिन जैसे जैसे आपकी आयु बढ़ेगी वैसे वैसे पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है, कमर की प्रॉब्लम है, इसकी संभावना बढ़ सकती है। योगा है, प्राणायाम है, ये चीजें जरूर करें। आपकी करियर और धन की रेखा जिस तरह से उभर रही है ये स्पष्ट बता रही है। अभी थोड़ा आप संभल के चले तो जीवन काल के 41 ईयर से ही आपके जीवन में परिवर्तन आना शुरू होगा। ऐसी स्थिति आएगी कि प्रत्येक दिन आपके पास अच्छा खासा पैसा आने बैठ जाएगा। प्रबल तो बयालीसवें से है, लेकिन स्थिति में सुधार इकतालीसवें से ही दिखाई दे रहा है। ठीक है ना? अगर अपने घर का सुख प्राप्त नहीं किया है तो 41 से लेके और 45 के बीच में कहीं ना कहीं अपने घर का सुख प्राप्त कर लेंगे अपने कमाए हुए पैसों से, या घर का नींव रख लेंगे, माने घर बनना शुरू हो जाएगा। अगर आपको वाहन का सुख प्राप्त नहीं हुआ है तो कहीं ना कहीं 41 से 45 के बीच में वाहन का सुंदर सुख प्राप्त होगा। अगर व्यापार पूरी तरह से स्टेबल नहीं कर पाए हैं तो 41 से 45 के बीच में ऐसे सुंदर योग बन रहे हैं कि आप पूरी तरह से अपने व्यापार को स्टेबल कर लेंगे और 45वें वर्ष के आसपास पूर्ण भाग्योदय की स्थिति प्राप्त हो जाएगी। ये आपकी करियर और धन की रेखा बता रही है। ठीक है ना? अब ये आप लिखते हैं जीवन में स्थिर नहीं है पंडित जी, हर महीने कोई ना कोई नया कर्ज हो जाता है। जी बिल्कुल हो जाता है, क्योंकि नाड़ी रेखाएँ यहाँ पे कर्जा ही दे रहे हैं और उसके साथ साथ आपकी हथेली में जो ये नेगेटिव ऊर्जा है ये परेशान भी कर रही है, संघर्ष भी दे रही है और कहीं ना कहीं कर्जे की स्थिति को भी दे रही है। ये अच्छी चीज है। कर्जा होने का मतलब है राहु का जो विकराल प्रभाव है आपके जीवन पर नहीं पड़ेगा ना। ये बहुत बड़ी परेशानी मानी जिसको कहते हैं ना रोग आपको देगा, रहस्यमय बीमारी, ना ये जो है आपको कोर्ट कचहरी में घसीटेगा और नहीं आपकी जीवन में कोई लांछन लगेगा। बस कर्जे की स्थिति झेलते रहिएगा। ये बहुत अच्छी चीज है आपके लिए। आपके इष्ट ने आपकी बहुत बड़ी सहायता की है। अगर बृहस्पति यहाँ पे मजबूत नहीं होता तो ये आपके साथ बहुत कुछ कर लेता है, लेकिन आपके इष्ट ग्रह ने आपको इन चीजों से बचाया है। बस केवल कर्जे के संघर्ष में और असमंजस की स्थिति में आपको डाले हुए हैं, ये आप झेल लेंगे, ठीक है ना। आगे का टाइम कैसा रहने वाला है और कोई उपाय बता दें कि धन संचय हो सके या काम अच्छा चल सके। आपका काम भी अच्छा चलेगा, धन संचय भी होगा, ऐसा उपाय निश्चित रूप से आपको बताऊंगा। और आगे की स्थिति मैंने बता दी है बयालीसवें वर्ष से आपकी करियर और धन की रेखा को देख के तो चीजें आपके अनुसार चल रही हैं, बहुत अच्छी चीज है। मस्तिष्क की रेखा आपके अंदर की क्रिएटिविटी को दिखा रही है। आपको जीवन में यात्राओं का सुखद लाभ होगा, जिससे खुशनुमा माहौल की प्राप्ति होगी और मन प्रसन्न रहेगा और बौद्धिक स्तर शानदार रहेगा। ये स्पष्ट स्थिति दिखाई दे रही है। 41 से बहुत शानदार चीजें आ रही हैं, 42 में और भी अच्छी चीज आ रही है, 45 में पूरा भाग्योदय की स्थिति आ रही है। और क्या चाहिए आपको? और फिर 57 से फिर से दोबारा बहुत शानदार समय चल रहा है, ठीक है ना। तो ये चीजें बेहतरीन स्थिति में, देखिए दो ही चीज जीवन में होती है, या तो जीवन का प्रारंभ जो दौर होता है उसमें संघर्ष रहता है और आगे चलकर व्यक्ति का जीवन शानदार स्थिति में गुजरता है, या व्यक्ति का जो प्रारंभिक दौर है वो लग्जरी रहता है, सुखों से भरपूर रहता है, और फिर जो है जो दूसरा दौर होता है बुढ़ापे तक का, उसमें जबरदस्त संघर्ष रहता है। तो ये अच्छी चीज है कि प्रारंभ संघर्ष हो, लेकिन जब सुख की जरूरत ज्यादा होती है तब व्यक्ति को सुख मिले, ये बेहतरीन है। और ये आप बहुत बड़े सौभाग्यशाली जरूर हैं इस मामले में कि आपका प्रारंभ चालीसवें वर्ष तक संघर्ष है, चिंताएं हैं, दौड़ा धूपी है, मानसिक उलझन है, दुविधा है, कंफ्यूजन है, सब कुछ है, कर्जा है, लेकिन उसके बाद फिर लग्जरी है, सब कुछ आप अपनी बदौलत हासिल कर रहे हैं। ये सबसे अच्छी ईश्वरीय कृपा इसी को कहते हैं। आपकी हथेली में है, आप बिल्कुल फिक्र मत कीजिएगा।
जीवन की रेखा इस प्रकार से पीछे की ओर जा रही है, यहाँ पे एक चिन्ह बना रही है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना रहेगी और साथ में चालीसवें वर्ष तक चंद्रमा का प्रभाव पड़ रहा है जीवन रेखा पे, तो कई बार अस्थिरता का सामना करना पड़ेगा, कई बार उतार चढ़ाव जरूर झेलना पड़ेगा, ये निश्चित है। हाँ, उसके बाद ये बता रहा है जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, धर्म में, अध्यात्म में रुचि बढ़ेगी और कहीं ना कहीं यात्राओं का लाभ भी आपको जरूर होगा। उसके बाद ये आपका केतु बता रहा है, आपका प्रारब्ध बयालीसवें वर्ष से शानदार स्थिति में उभर रहा है, मानी पूर्व जन्म के जो कलेक्टिव कर्माज है उसके कारण अच्छी नॉलेज के साथ साथ अच्छा धन भी प्राप्त हो रहा है और अंत में मोक्ष की प्राप्ति भी यहाँ पे स्पष्ट दिखाई दे रही है। ये चीजें हैं। बाकी यहाँ पे जो निशान और ये चीज बन रही है ये सब संघर्ष है, दुविधा है, कंफ्यूजन है, धन हानि है और कुछ नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे अगर हम देखें धार्मिक भावनाएँ बहुत अच्छी रहेंगी, ईश्वर में विश्वास बना रहेगा और अपने आराध्य के प्रति समर्पण की भावना रहेगी। थोड़ा ज्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद ही चीजों में सफलता मिलेगी। यश पाने की इच्छा, नेम फेम पाने की इच्छा और अपने कार्यों में विस्तार पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। लेकिन जब जब शनि साढ़े साती में होंगे, ढैया में होंगे, बकरी अवस्था में होंगे, तो उसका प्रभाव जीवन पर गहरा और लंबा जरूर पड़ेगा। रिस्क लेने की ताकत बहुत अच्छी रहेगी, चीज़ों में जोखिम उठाने की ताकत भी बहुत अच्छी रहेगी। धन कमाने की ललक बहुत अच्छी है, लेकिन मनी मैनेजमेंट अभी कमी है, थोड़ा हल्का नाखून बनाएँ तो ये चीज़ें बेहतरीन होंगी। एक सुखद जीवन जीने की चाह बनी रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व भी बना रहेगा। शुक्र के बारे में हमने ऑलरेडी बता लिया है। निम्न मंगल थोड़ा कंफ्यूजन, उलझन और दुविधा देता हुआ दिखाई दे रहा है। कई बार निर्णय लेने की ताकत में कंफ्यूजन की स्थिति प्राप्त करवा रहा है। दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसमें मंगल का उपाय दूँगा, जरूर करेगा, आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। ऊपरी मंगल बहुत अच्छा है, जीवन में इसका सकारात्मक प्रभाव जबरदस्त पड़ रहा है। पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा। परिस्थिति जीवन में कैसी भी आ जाए, ये ऊपरी मंगल आपको ऐसा व्यक्तित्व दे रहा है, आप परिस्थितियों से भागेंगे नहीं, बल्कि डटकर उसका मुकाबला भी करेंगे।
दूसरा बात, एनर्जेटिक स्वभाव रहेगा, कोई भी आपसे मिलेगा तो वो कंफर्टेबल फील जरूर करेगा। ये स्थितियां यहाँ पे दिखाई दे रही है। आपका अगर हम देखें बृहस्पति, ये बेहतरीन स्थिति में है और इस प्रकार की लकीरें यहाँ पे उभर रही है। मानी धीरे धीरे धर्म में, अध्यात्म में बहुत अच्छी रुचि है। आगे चलकर शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है और कानून का क्षेत्र है। इन क्षेत्रों में से किसी एक क्षेत्र में कोई भी अगर आप काम करते हैं तो उसमें सुटेबल भी रहेंगे, उन्नति भी देगा ये काम आपको और इसमें कामयाबी पाएंगे आप। जहां आपको सांसारिक सुख की प्राप्ति होगी, वहीं आपको पारिवारिक सुख की भी शानदार प्राप्ति होगी। और ये भी बता रहा है ये कि आप बहुत श्रेष्ठ जातक हैं, जीवन में स्वयं उन्नति तो करेंगे ही, जो आपसे जुड़ेगा या आपके संसर्ग में आएगा उसे भी आप उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे, सहयोगी बन के रहेंगे। लेकिन स्वाभिमान की भावना बहुत अच्छी रहेगी, नॉलेज भी अच्छी रहेगी, न्यायप्रिय व्यक्तित्व भी रहेगा। और सबसे बड़ी बात, इसके कारण ये इष्ट ग्रह हैं आपके। आप अपनी बातों का निर्वहन करने वाले रहेंगे, दूसरों की मदद करने वाले भी रहेंगे और धार्मिक भावनाएं बहुत बड़ी मात्रा में आपके अंदर रहेगी। अच्छी नॉलेज के साथ साथ आत्मज्ञान भी बहुत अच्छा रहेगा और इसकी वजह से अपार मान सम्मान भी आपको निश्चित ही प्राप्त होगा। धीरे धीरे स्थितियां ये आ रही है कि आगे चल करके खासकर पचासवें या अड़तालीसवें वर्ष से आपको एक से ज़्यादा स्रोतों से धन का आगमन होगा। थोड़ा सुबह उठने में आलस्य रह सकता है, इसको त्यागे। सूर्य अभी बहुत अच्छी स्थिति में नहीं है, लेकिन दिव्य सूर्य क्रिया दे रहा हूं, उसको बेहतरीन ढंग से करिएगा, लाभ होगा। छोटा काम भी करेंगे तो नेम फेम पाने की इच्छा बहुत अच्छी रहेगी। हरी सब्जी है, हरे फल है, हरी दालों का सेवन जरूर करें, आपको लाभ होगा। चंद्रमा धीरे धीरे अच्छी स्थिति में आ रहा है, इसका लाभ होगा। आपका मन मजबूत स्थिति में आएगा। आगे चलकर शरीर का हार्मोनल सिस्टम बढ़िया होगा, आपके अंदर क्रिएटिविटी आएगी और कहीं ना कहीं सकारात्मक सोच रहेगी, छल कपट से आप दूर रहेंगे। देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। उपाय मैं विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूं, आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही आपको बहुत अच्छा लाभ होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा, तब तक के लिए नमस्कार।